पीसीएस के संबंध में इस चैनल के माध्यम से आपको बताया गया था कि विज्ञप्ति कब तक जारी होगी। आपको एक डेट बताई गई थी 26 तारीख से लेकर 2 मार्च तक। 26 तारीख से लेकर 2 मार्च तक अगर आपने इंतज़ार किया तो आपको उसका प्रतिफल मिला। इसलिए कहता हूँ कि वीडियो को पूरा सुना करें, समझा करें और शेयर किया करें, जिससे लोगों को भी सही जानकारी मिल सके। नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आज हम बात करेंगे अभी की latest update के बारे में। आज है 2 मार्च, आप देख रहे हैं दैनिक समाचार। बात होगी टॉप न्यूज़ की। पहली खबर के बारे में बात करने से पहले, इस वीडियो को सुनने से पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक शेयर कर दें, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेट कर दें अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। पहली खबर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से पीसीएस का notification जारी कर दिया गया है। पिछला वीडियो उठाकर देख लीजिए, इस चैनल के माध्यम से बताया गया था कि फरवरी के सेकेंड वीक में वैकल्पिक विषय पर निर्णय हो जाएगा और वैकल्पिक विषय को हटा दिया जाएगा। जितना डिले वैकल्पिक विषय हटाने में होगा उतना आप 21 में ऐड कर दीजिएगा, notification आपके समक्ष होगा। तो 14 तारीख से लेकर हमने 6 दिन डिले माना और 21 में 6 को ऐड कर दिया। और आपको मालूम होना चाहिए 28 का महीना 2 मार्च तक हमने बोला था, एक डेडलाइन दिया था कि 26 तारीख से लेकर 2 मार्च तक विज्ञप्ति आ जाएगी और विज्ञप्ति आपके समक्ष है। विस्तृत विज्ञापन 3 तारीख को आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। और मेरे द्वारा यह भी कहा गया था कि पर्याप्त पद नहीं है, पदों की संख्या कम है, लेकिन जो मेरी बात हुई थी कि प्रारंभिक परीक्षा परिणाम आते आते पदों की संख्या इंक्रीज हो जाएगी। यहाँ पर देखिए पदों की संख्या के संबंध में जानकारी दी गई है एक सौ तिहत्तर। तो जो भी जानकारी मैं आपको देता हूँ वह पूर्ण सत्य होता है, पर सत्य मैं आपको कहता हूँ कि इंतज़ार करिए, अगर डिले होता है तो डिले होने का कारण भी इस चैनल के माध्यम से आपको बताया जाता है। अगली अपडेट है पुरानी पेंशन बहाली को लेकर। पुरानी पेंशन बहाली के लिए देश भर के लाखों सेवानिवृत्त कर्मचारी 1 मई को संसद तक मार्च करेंगे। एनडी तिवारी भवन बुधवार को आयोजित हुई राष्ट्रीय पुरानी पेंशन बहाली संयुक्त मोर्चा के तीसरे राष्ट्रीय अधिवेशन में यह घोषणा की गई है, जिसमें 17 राज्य संगठनों के पदाधिकारी शामिल थे। अखिल राज, राजस्थान राज्य कर्मचारी महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष केसर सिंह चंपावत ने अधिवेशन को संबोधित करते हुए कहा कि जिन राज्यों में पुरानी पेंशन योजना लागू है उन कर्मचारियों की पेंशन राशि केंद्र सरकार तत्काल वापस लौटाए। जिन राज्यों में पुरानी पेंशन योजना लागू नहीं है उसे शीघ्र लागू करे। यदि सरकार ने जल्द फैसला नहीं लिया तो लाखों कर्मचारी 1 मई को दिल्ली पहुंचेंगे और संसद पर मार्च करेंगे। तो यह अब तक की सबसे बड़ी खबर मैं आपको बता दूं। लेकिन वर्तमान सरकार खुद फंसी पड़ी है, लॉस में जा रहा है एलआईसी, लॉस में जा रही कंपनियां, शेयर मार्केट में पैसा लगाया गया है। तो वर्तमान सरकार पेंशन पर कम फोकस कर पा रही है और मुझे नहीं लगता कि बीजेपी पेंशन को बहाल करेगी। आपको लगता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा मत कुछ और है, आपका मत कुछ और हो सकता है। ऐसा प्रतीत हो रहा है, ऐसा लग रहा भविष्य में हो जाए तो बहुत अच्छी बात है।
अगली खबर अडानी ग्रुप को लेकर है। अडानी के चलते महंगाई चरम पर जा रही है। आपको मालूम होना चाहिए कि अडानी कितने लॉस में जा रहे हैं। जब सारी संपत्ति या संपत्ति का ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा किसी एक व्यक्ति को दे दिया जाएगा, अगर वह लॉस में होगा तो देश लॉस में होगा, लोगों का पैसा फंसेगा। आपको मालूम होना चाहिए कि महंगाई जिस कदर बढ़ रही है वह चिंता का विषय है, आम जनता के लिए अच्छी खबर नहीं है। यहाँ पर देखिए, फ्लाइट होगी महंगी, एयरपोर्ट चार्ज पाँच गुना बढ़ाने की तैयारी में अडानी ग्रुप। ऐसा क्यों? जिससे लॉस की भरपाई की जा सके। आपको मालूम होगा गैस के दाम बढ़ा दिए गए, चलिए इससे आपका वास्ता नहीं है, आप मिडिल फैमिली से हैं, क्या आपका सपना फ्लाइट में बैठना नहीं है? है तो महंगाई चरम पर होगी तब नहीं बैठ पाओगे। दूसरी बात, कमर्शियल गैस, घरेलू गैस के बारे में आपको मालूम होगा 350 के करीब, 50 रुपये के करीब वृद्धि की गई, उस पर बात करेंगे। देखिए किस तरह से प्रॉफिट पहुंचाने का प्रयास किया जा रहा है। महंगाई बढ़ेगी, आपकी जेब से ज़्यादा पैसा जाएगा तो उनका भी बैलेंस होगा। आप समझिए, समझने का प्रयास करिए। अब बात करेंगे तैंतीस हजार शिक्षक कम। एक अप्रैल से शुरू होने जा रहे शैक्षिक सत्र 2023 से 24 में प्रदेश के राजकीय और एडेड कॉलेजों में शिक्षकों की कमी बनी रहेगी। वर्तमान में सूबे में अगर हम वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में सूबे के 2373 राजकीय और 4512 अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में स्वीकृत शिक्षकों के पदों के सापेक्ष तैंतीस हजार से अधिक पद खाली हैं। राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार गुलाब देवी ने मंगलवार को विधानसभा में सदस्य प्रसन्न कुमार के तारांकित प्रश्न के जवाब में आंकड़े सार्वजनिक किए। चिंताजनक बात यह है कि इन पदों पर जल्द भर्ती के आसार भी नहीं दिख रहे हैं। तो आखिरकार भर्तियां कब होंगी, कब भर्ती सरकार करेगी? क्या सरकार रोजगार देना नहीं चाहती, सरकारी नौकरी देना नहीं चाहती है? कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा, इसके संबंध में एक स्पेशल वीडियो में बनाऊंगा और आपको समझाऊंगा। अगली अपडेट है पुलिस दरोगा भर्ती में भ्रष्टाचार को लेकर। आपको मालूम होना चाहिए कि विधानसभा सत्र चल रहा है, उसमें यह मुद्दा गूंज रहा है और भ्रष्टाचार कितने चरम पर हुआ है आपको भली भांति मालूम होगा। भ्रष्टाचार की जांच न कराते हुए सरकार के द्वारा चयनितों को नियुक्ति पत्र दे दिया गया। मैं ऐसा नहीं कहता हूं कि सभी गलत तरीके से हुई हैं, लेकिन जो गलत तरीके से हुए हैं उन्हें बाहर किया जाना चाहिए था। विधानसभा में बुधवार को उत्तर प्रदेश पुलिस में पैंतीस हजार दरोगा की भर्ती का मुद्दा गूंजा। समाजवादी पार्टी के सदस्य ओम प्रकाश सिंह ने काम रोको प्रस्ताव के तहत दरोगा भर्ती के लिए हुई ऑनलाइन परीक्षा में बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि बड़े पैमाने पर पैसे लेकर नकल कराई गई। उन्होंने चर्चा की मांग की, लेकिन चर्चा नहीं की गई। आपको मालूम होना चाहिए पंद्रह पंद्रह लाख रुपए पर ठेका लिया गया था, ऐसा प्रतियोगी छात्रों का भी आरोप था, लेकिन सरकार जांच नहीं की। एक बार इसके संबंध में धरना करने का प्रयास किया गया। सरकार के आला कमान ने कहा, सरकार के अधिकारियों ने कहा, सरकार के लोगों ने कहा कि ज़्यादा उथल पुथल करोगे तो मुकदमा ठोक दिया जाएगा, ऐसा अभ्यर्थियों का कहना। पोस्ट भी वायरल हो रहा था उस समय। अब इसमें कितनी सच्चाई थी जांच का विषय है, लेकिन क्या दरोगा भर्ती की जांच नहीं होनी चाहिए थी? कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर बताइएगा। अगली अपडेट है कि इस भर्ती को लटकाने का इंतजाम परीक्षा से पहले ही हो गया था। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग में बचे हैं सिर्फ दो सदस्य, नहीं ले सकते फैसला। चौंतीस विषयों के लिए दो हज़ार एक हज़ार सत्रह पदों पर होनी है भर्ती। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा का आयोजन कब होगा? मैं आपको बताना चाहता हूं, असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए अभी आपको इंतजार करना पड़ेगा। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की परीक्षा अभी नहीं होगी, अभी आपको ज़्यादा इंतजार करना पड़ेगा। डेढ़ से दो महीने तो आप भूल ही जाइए इस संबंध में कुछ होने वाला है। अगली अपडेट है रोजगार के मुद्दे पर सत्ता पक्ष और विपक्ष में नोकझोंक। आपको बता दें, श्रम एवं सेवायोजन मंत्री बोले सात दशमलव छियालीस लाख युवाओं को दी नौकरी, लेकिन नौकरी कहाँ किसे मिली यह बात किसी को समझ में नहीं आ रहा है। पुरानी भर्तियों का जिक्र किया जा रहा है, यानी कि 2017 से लेकर दो हज़ार बाईस का कार्यकाल था, उस पर बात की जा रही है। लेकिन जो नए मुख्यमंत्री जी आए हैं, यानी कि दोबारा मुख्यमंत्री चुने गए हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, इस कार्यकाल में कितनी भर्ती देंगे इस पर बात नहीं कर रहे हैं, पुरानी भर्तियों का रिकॉर्ड दे रहे हैं। इसमें कितनी अच्छाई और भर्तियों की कितनी सच्चाई है आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगली अपडेट है, रुक सकती है दो दशमलव चालीस लाख पूर्व सैनिकों की पेंशन। तो पेंशन पर भी खतरा है, कारण है जीवन प्रमाण पत्र जमा न करने का। अगर आपने जीवन प्रमाण पत्र जमा नहीं किया है तो आपकी पेंशन रोक दी जाएगी, इसमें दो राय नहीं है। अगली अपडेट है, कलकत्ता हाई कोर्ट ने शिक्षकों की नौकरी खत्म करने के आदेश को रखा बरकरार। बड़ी अपडेट है, बंगाल शिक्षक भर्ती घोटाले की बात है। आपको बता दें, कलकत्ता उच्च न्यायालय की एक खंडपीठ ने बुधवार को बंगाल के विभिन्न सरकारी स्कूलों में अवैध रूप से भर्ती किए गए आठ सौ पाँच माध्यमिक शिक्षकों की नौकरी समाप्त करने के संबंध में पहले के आदेश को बरकरार रखा है। सीबीआई ने अदालत के न्यायमूर्ति अभिजीत गंगोपाध्याय उपाध्याय की एकल न्यायाधीश पीठ को नौ सौ बावन उम्मीदवारों की लिखित परीक्षा की optical mark registration OMR sheets सौंपी थी, जिन्हें बाद में माध्यमिक शिक्षकों के रूप में भर्ती किया गया था। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, यह भी एक बड़ा झटका है उन चयनित अभ्यर्थियों का जो गलत तरीके से हुई है। वैसे यह भर्ती खत्म हो चुकी है, अब इस भर्ती पर कुछ भविष्य में होने वाला नहीं है। अगली अपडेट है रसोई गैस को लेकर। जैसा कि मेरे द्वारा बताया गया कि रसोई गैस के दाम में वृद्धि कर दी गई है या आम जनता की जेब को काटा जा रहा है। लोगों का कहना है कि वर्तमान सरकार ने कहा था कि फ्री गैस सिलेंडर होली में दिया जा रहा है, होली के पहले यह कौन सा तोहफा सरकार के द्वारा दे दिया गया, यह बात समझ में नहीं आ रहा है। जब दो सौ रुपये बढ़ते हैं तो उसमें से बीस रुपये घटा दिए जाते हैं, तो दो सौ रुपये का कोई प्रचार प्रसार नहीं होता है। दो सौ रुपये मीडिया के माध्यम से नहीं बताए जाते हैं कि सरकार इतनी वृद्धि की है, इतने लोग इससे परेशान हैं, आम जनता इससे परेशान, इस पर सरकार मीडिया के द्वारा बात नहीं की जाती है। लेकिन जब बीस रुपये घटा दिया जाता है तो मीडिया चिल्ला चिल्ला कर बताती है कि मोदी सरकार का अहम फैसला, योगी सरकार का अहम फैसला, राजस्थान सरकार का अहम ऐसा नहीं करना चाहिए। जो भी फैसला होना चाहिए उचित रूप से होना चाहिए। जो भी फैसला हो उसको मीडिया में प्रिंट होना चाहिए, मीडिया में दिखाना चाहिए। कम होना, ज़्यादा होना, कितना कम हुआ है, कितना ज़्यादा हो, सब कुछ मीडिया में दिखाना चाहिए, जिससे आम जनता इस बात को समझ सके आखिरकार महंगाई किस स्तर पर बढ़ रही है और घट रही है। अगली अपडेट के बारे में बात करते हैं नई भर्ती को लेकर। तो नई भर्ती आने की संभावनाएं अभी नहीं दिख रही हैं। वैसे मैं आपको बताना चाहता हूँ, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से मई तक हो सकता है चार भर्तियों का विज्ञापन जारी हो जाए, बड़ी भर्तियां जिसका आपको लंबे समय से इंतजार है। और उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से मई माह तक दो भर्तियों का विज्ञापन जारी हो सकता है। तो आगे कोई अपडेट मिलता है तो ज़रूर दूंगा। वैसे इसके लिए अलग से एक वीडियो के माध्यम से आपको सूचित करूंगा। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।